हेलो दोस्तों, I hope you all are well. आप अपने और अपने परिवार का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे, सभी गाइडलाइन का पालन कर रहे होंगे। तो दोस्तों ये है हमारे DAILY CURRENT AFFAIRS की सीरीज। महीना चल रहा है जून और आज है 4 जून 2020। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के आज के CURRENT AFFAIRS एंड न्यूज़ शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स किस दिन मनाया जाता है? तो ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स प्रतिवर्ष 1 जून को मनाया जाता है। तो 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे भी मनाया जाता है। तो दोनों दिवस को आप याद रखिए। तो मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के सेक्रेटरी किसे नियुक्त किया गया है? तो 1 जून 2020 को प्रदीप कुमार त्रिपाठी को मिनिस्ट्री ऑफ स्टील का सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है। तो रुक करते हैं अगली खबर की ओर। तो एस्ट्रोनॉमर्स ने एक रेयर काइंड, एक विशेष प्रकार के स्पेस ऑब्जेक्ट को ढूंढा है जो कि एस्ट्रॉइड और कॉमेट के बीच का कोई स्पेस ऑब्जेक्ट है। और ये ऑब्जेक्ट किस प्लेनेट के ऑर्बिट में मिला है? तो इसे, इस जो विशेष प्रकार का स्पेस ऑब्जेक्ट है ये जुपिटर प्लेनेट के ऑर्बिट में मिला है। अब दोस्तों देखिए कि इस एस्ट्रॉइड और कॉमेट में डिफरेंट क्या होता है। तो एस्ट्रॉइड जो होता है वो बेसिकली बने होते हैं मेटल्स और रॉकी मटेरियल के, धातुओं और चट्टानी कणों, चट्टा, चट्टानी कणों के। और कॉमेट जो होते हैं वो बने होते हैं आइस, डस्ट और रॉकी मटेरियल से। तो दोनों में डिफरेंस उनकी कंपोजिशन के आधार पे सामान्यतः यह है। तो आप याद रख सकते हैं इन्हें। तो अंडमान निकोबार कमांड के 15वें कमांडर, कमांडर इन चीफ किसे नियुक्त किया गया है? तो पन-, अंडमान निकोबार कमांड के नए चीफ बने हैं लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। तो लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे बने हैं अंडमान एंड निकोबार कमांड के कमांडर इन चीफ और ये 15वें चीफ हैं। और इंडियन नेवी जिसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, और इनके कमांडर इन चीफ जो head of the naval staff हैं वो हैं Karambir Singh. International Everest day जो कि प्रतिवर्ष 29 मई को मनाया जाता है, तो पहले व्यक्ति कौन थे जिन्होंने एवरेस्ट की, एवरेस्ट को एक्सप्लोर किया था या एवरेस्ट को विजय किया था? तो ये थे दो व्यक्ति, न्यूजीलैंड के एडमंड हिलरी और नेपाल के तेंजिन नोर्गे। और इन्होंने ये कारनामा करके दिखाया था 1953 में।
और इंडिया की हाईएस्ट चोट, जो हाईएस्ट माउंटेन है, सॉरी, जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है? तो इंडिया की जो हाईएस्ट, हाईएस्ट पीक है वो है केटू, जिसे हम गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं, जो कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। अगर दोस्तों ऑप्शन में ये नहीं होगा तो हम कंचनजंगा, जो कि सिक्किम के पास स्थित है, उसे टिक करेंगे। और उत्तराखंड की हाईएस्ट पीक है नंदा देवी। तो आप इन पॉइंट्स को भी याद रखिए। तो इस, अ, विश्व में पाया जाने वाला सबसे प्राचीन लैंड एनिमल, इस धरती पर रहने वाला सबसे प्राचीन एनिमल जो धरती पर रहता था वो कौन है? इसके रिस-, इस रिसर्च को पब्लिश किया गया है हिस्टोरिकल बायोलॉजी जर्नल में। तो ये जो धरती पर रहने वाला सबसे प्राचीन ज-, जानवर था वो था कैम्पे, कैम्पेसेरिसो बेनेसिस, कैम्पेसेरिसो बेनेसिस। और ये लगभग 450 मिलियन ईयर्स पहले धरती पर रहा करते थे और इनके जीवाश्म मिले थे हमें आइसलैंड ऑफ कैरेरा के पास, जो कि स्कॉटलैंड की टेरिटरी है। तो central marine fishery research institute के रिसर्च, रिसर्चर ने, अ, रिसर्चर्स ने गल्फ ऑफ मन्नार के पास एक रेयर स्पीसीज ढूंढी है जिसका नाम है बेंटेल स्कॉर्पियन फिश। तो बेंटेल स्कॉर्पियन फिश की एक रेयर स्पीसीज ढूंढी है गल्फ ऑफ मन्नार के पास सी एम एफ आर आई के रिसर्चर्स ने। तो सी एम एफ आर आई किस स्थान पर लोकेटेड है? तो ये स्थित है कोची में, कोची केरल में। और सी एम एफ आर आई के डायरेक्टर हैं ए गोपी कृष्णन। तो किस देश के डेव-, किस देश के डेवलपर्स ने दुनिया की पहली डिजिटल कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप बनाई है एप्पल और गूगल के लिए? तो ये बनाई है स्विट्जरलैंड के डेवलपर्स ने। स्विट्जरलैंड की डेवलपर टीम ई पी एफ एल और ई टी एस ने मिलके, E P F L and E T S ने, और इस ऐप का नाम रखा गया है स्विस कोविड। तो ये कोरोना वायरस के लिए दुनिया की पहली डिजिटल कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप बनाई है स्विट्जरलैंड के डेवलपर्स ने। जो हमारे IT minister है रविशंकर प्रसाद, इन्होंने India's national artificial intelligence portal और responsible artificial intelligence for youth in programme को लॉन्च किया। तो जो ये पोर्टल लॉन्च किया गया ये national e govern, national e govern, government division of, uh, ministry of IT information technology और किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लॉन्च किया? तो इन दोनों ने मिलकर इसे लॉन्च किया। तो इसे लॉन्च किया गया नैसकॉम के द्वारा, नैसकॉम और National e government division of inform ministry of information technology, इन दोनों के द्वारा इन दोनों पोर्ट, इन पोर्टल और इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात 2.0 के 12वें एपिसोड में, जो कि 31 मई 2020 को प्रसारित हुआ था, एक वीडियो ब्लॉगिंग कंपटीशन को लॉन्च किया। तो इस वीडियो ब्लॉगिंग कंपटीशन का नाम क्या है? तो इसका नाम है my life my yoga video blogging competition. तो नरेंद्र मोदी ने, नरेंद्र मोदी जी ने इसे मन की बात 2.0 के 12वें एपिसोड में लॉन्च किया। और एनटीपीसी ने किस बैंक के साथ कोलैबोरेशन किया है कि वो अप इन, जो एनटीपीसी के एम्प्लॉय हैं लगभग 19,000 से अधिक और उनकी जो फैमिलीज हैं उनको लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करवाएँगे इस नेशन वाइड लॉकडाउन में। तो ये जो कोलैबोरेशन हुआ है एनटीपीसी और वर्ल्ड बैंक के बीच हुआ है। और world bank, NTPC and world bank के बीच हुआ है। और वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। और जो एनटीपीसी इनके चेयरमैन हैं, चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं गुरदीप सिंह। तो सेंट्रल ने 2020-21 के लिए आसाम के लिए जल जीवन मिशन को, जल जीवन मिशन के लिए कितनी राशि दी है, जिसमें आसाम 2020-21 में अपने तिर, अपने टोटल जो तिरसठ लाख जो हाउस होल्ड्स हैं उसमें से तेरह लाख को tap water connection provide provide करवाएगा। तो लगभग थर्टीन लाख हाउस होल्ड इससे लाभान-, लाभान्वित होंगे। तो ये जो राशि है वो है 1407 करोड़। तो केंद्र सरकार ने आसाम को दी है जल जीवन मिशन के लिए एक लाख एक हजार चार सौ सात करोड़ रुपए। कौन सा साइक्लोन है जिसने महाराष्ट्र और साउथ गुजरात के कोस्ट एरिया को हिट किया? तो ये आज ही 3 जून को इसने गु-, गुजरात और महाराष्ट्र के कोस्टल एरिया को हिट किया है। तो ये है साइक्लोन निशाग्र और ये अरेबियन सी में आया हुआ तूफान है। और अभी हाल ही में उड़ीसा और वेस्ट बंगाल को हिट करने वाला साइक्लोन था अम्फन, जो इसका ऑप्शन नंबर डी है। तो आप याद रखिएगा, महाराष्ट्र और गुजरात को हिट करने वाला है निसाग्र। तो कितनी स्टेट और यूनियन टेरिटरी ने one nation one ration card scheme को ज्वाइन कर लिया है और इस स्कीम को लॉन्च किया गया था consumer affair foods and public distribution minister Ramvilas Paswan, जो हमारे, अ, जो भोजन मंत्री हैं एक हिसाब से आप ये समझिए, तो फूड मिनिस्टर हैं जो हमारे रामविलास पासवान, उन्होंने इसको लॉन्च किया था। तो one nation one ration card ये 20 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने अपना लिया और रिसेंटली इसे सिक्किम, आसाम और मिजोरम के द्वारा अपनाया गया है।
स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने किसके साथ कोलेब्रेशन किया है और कोलेब्रेशन करके जो भारत का पहला national level open online coaching programme जिसका नाम है खेलो इंडिया ई पाठशाला, इसे लॉन्च किया है। तो इसे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने किसके साथ मिलके लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन के साथ मिलके स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया। और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो डायरेक्टर हैं पहले सुदीप मुकुंद प्रधान, इनके कार्यकाल को तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया है। और जो एस ए आई है वो अपने दो हज़ार सात सौ उनपचास एथलीटों को तीस हजार रुपये आउट ऑफ पॉकेट अलाउंस देने की घोषणा कर चुकी है। तो आप इन पॉइंट्स को भी याद रखिएगा, ये भी हाल ही में न्यूज़ के पॉइंट थे। तो दोस्तों आज से मैं इसमें स्टैटिक जीके के भी जो कुछ क्वेश्चन ऐड कर रहा हूँ जो कि CURRENT AFFAIRS में के हिसाब से इंपॉर्टेंट हैं, जो पेपर में आ सकते हैं एज ए स्टैटिक, ये स्टैटिक जीके है। तो खीर भवानी मेला जो कि कोविड नाइन्टीन की वजह से रद्द हो गया था, कैंसिल हो गया था, तो ये किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? तो ये जम्मू कश्मीर में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो खीर भवानी मेला। और जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो कि अब भारत के केंद्र शासित प्रदेश बन चुके हैं, तो ये इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से इन्हें भारत के केंद्र शासित प्रदेशों का दर्जा दे दिया गया है। और इकतीस अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है नेशनल यूनिटी डे, क्योंकि इस दिन होता है हमारे सरदार पटेल जी का जन्मदिन। तो खीर भवानी मेला है जम्मू कश्मीर से संबंधित। तो दुनिया के सबसे बड़ी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप कौन सी है जो कि कोविड, अभी कोविड नाइन्टीन में इसने बहुत कारगर काम किया है? तो ये हमारे देश की है आरोग्य सेतु ऐप, और इसके यूज़र अभी च-, मात्र चालीस दिनों में ही इसके यूज़र एक करोड़ चालीस लाख हो चुके हैं। तो दुनिया की सबसे बड़ी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप बन चुकी है Aarogya Setu. और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इनका हेडक्वार्टर है रोम, इटली में। आप दोस्तों याद रखिएगा कि फूड और एग्रीकल्चर से जुड़े हुए जितने ही, जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं उन सबका हेडक्वार्टर रोम इटली में ही पड़ता है। लगभग लगभग सबका हेडक्वार्टर यही है। तो गुंगमाल नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो गुंगमाल नेशनल पार्क है महाराष्ट्र में, और यह मेलघाट टाइगर रिजर्व का भी हिस्सा है। तो Gugamal national park Melghat tiger reserve का भी हिस्सा है। इसका मतलब मेलघाट टाइगर रिजर्व भी कहाँ स्थित होगा? महाराष्ट्र में।
तो मीराबाई चानू जो कि रिसेंटली न्यूज़ में थी, तो इनका नाम अर्जुना अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है। तो ये किस खेल से संबंधित हैं? तो ये है भारत की वेट लिफ्टर। तो वेट लिफ्टिंग के खेल से जुड़ी हुई है, भारोत्तोलन के खेल से जुड़ी हुई है और ये विश्व चैंपियन भी रह चुकी है। तो दोस्तों आई होप आपको हमारे द्वारा बनाए गए ये वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा डाले गए सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिल सके। और दोस्तों बाकी जो हमारे उत्तराखंड जीके के क्वेश्चन हैं प्लस मैथ्स के जो क्वेश्चन हैं, इसका डिस्क्रिप्शन, इस, इन सब का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ से हमारे अदर प्लेलिस्ट को भी देख सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, घर के बुजुर्ग और बच्चों का विशेष ख्याल रखिए। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।